नमस्ते फ्रेंट्स सबसे पहले मैं आप सबको कहना चाहता हूं कि पहरा जो वीडियो आया था वो शायद नेटवर्क के इश्यू के लिए क्लिरली नहीं आया तो मैं अपने मोबाइल से कर रहा हूं सबसे पहले आप सबको मैं दो चीज मैं बात करना चाहता हूं करोना के लिए आप सब जानते हैं कि कल से अगर तला में लॉकडाउन होगा और ये निश्शित भी है अगर आपको बाहर नहीं जाना है तो प्लीज डूंट गो आउट आप जानते हैं कि राजमाता को भी करोना हुआ है कल रिपोर्ट भी आया है कि उनको करोना निमोनिया हुआ है वो स्टेबल है घर में है हम सब देख भाल कर रहे हैं राजमाता का और आप लोग ने बहुत शुब कामना दिया है आपने बहुत लोगों ने विशिस भेजा है get well soon, बहुत लोगोंने prayers भेजा है I want to thank all of you all Rajmata is 76 years old अगले महने वो 77 हो जाएगी तो इस समय हम chances नहीं ले सकते हैं इसके लिए उनका health को हम अच्छे तरीके से monitor कर रहे हैं डॉक्टर ने भी prescription दिया है उनको COVID pneumonia हुआ है लेकिन वो अभी oxygen support में नहीं है वो घर में हैं उनका देखभाल सब कर रहे हैं हम लोग देखभाल कर रहे हैं ठीक से दूसरा बात है कि कल से क्योंकि lockdown होगा मैं सब को भी यही बोलना चाहता हूँ senior citizens हो, young people हो, youth हो, students हो अभी आपको discipline maintain करके रखना है and please ensure that हम लोग बिना काम के बिना कोई वज़े के बाहर मत निकले क्योंकि यह COVID pneumonia और यह जब करोना वाइरस जब आता है अलग-अलग strain से आता है, अलग-अलग mutant से आता है तो बहुत problem होता है और अगर एक बार हमारे hospitals में जगा नहीं रहेगा oxygen का कमी हो जाएगा तो बहुत खराब हो सकता है इसी के लिए मैं नहीं चाहता हूँ कि हमारे stage tripra में कोई भी loss of life हो इसके लिए आप अपना discipline please maintain कीजे और mask हमेशा पहन कर रखे अगर meeting नहीं करना है तो meeting को भी थोड़ा सा avoid कीजे necessary नहीं है कि meeting हमेशा चलते रहे हम अपने तरफ से मैं जानता हूँ कि मेरे खिलाफ बहुत लोग बोल रहे है लेकिन मैं यहां में भी message में देख रहा हूँ लेकिन जो लोग मुझे अटाइक कर रहे है मुझे personally अटाइक कर रहे है तबी भी मैं उनको इतना importance नहीं देता हूँ आज भी मेरा बात हुआ है चंदीगर में हमारे बहुत दारलॉंग एंड रियंग स्टूडन्स है जिनको वापस आना है उनको problem हो रहा है तो मैंने उनसे बात किया है और उनका air ticket लेकर हम मैं अपने तरफ से अपने खुद के pocket से रुपय देकर उनको वापस द्रिप्रा ला रहा हूँ वो भी थोड़ा contribute करेंगे मैं भी थोड़ा contribute करूँगा लेकिन उनको जल से जल वापस द्रिप्रा ला रहा हूँ इसी तरीके से हमारे बहुत लोग जो दूसरे दूसरे जगे में अटके हुए है अगर उनको जल से जल आना है तो मैं अपने तरफ से ये देखिए ये government के तरफ से नहीं है this is not from the government ये मेरे खुद के तरफ से हम help कर रहे हैं जो लोग भी भार में फसे हुए है उनको वापस लाना और मैं अपने तिप्रा मोथा के members को बोलना चाहता हूँ कि जो जिन जिनका भी घर में problem है खाने का problem है थोड़ा सा financial situation खराब है आप जाकर उनको help कीजिए मैं अपने तरफ से help कर रहा हूँ मैंने अपना पूरा एक साल का salary भी दाल दिया है और उसको छोड़ के भी मैं अलग से अपने तरफ से help कर रहा हूँ अभी time है politics करने का time नहीं है अभी time है हम सब को एक होकर एक दौफा को एक होकर society को एक होकर ये करोना का pandemic जो महामारी है उसको रोकने के लिए हम सब को एक होना पड़ेगा ये करोना किसी का जात नहीं देखता है किसी का धरम नहीं देखता है ये करोना हमारा कमजोरी देखता है और इस कमजोरी को हमको fight करने के लिए एक होकर fight करना पड़ेगा regarding vaccination स्टेट कवर्मेंट से आज ही मेरा बात हुआ है स्टेट कवर्मेंट बोल रहे है कि वो ramp up कर रही है लेकिन हम जब तक vaccines अगर तला नहीं पहुचेगे जब तक vaccines हमारे पास नहीं आएगे तब तक हमको अपना बारे फिर भी सोचना है इसके लिए मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें मैं politics नहीं करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि जब तक हमको vaccine नहीं मिले हमको सतर खोड़कर अपने social distancing रखकर घर के अंदर ही रहना चाहिए और mask हमेशा पहनना चाहिए दो या तीन चीज़ और था मैं पहले बात करना चाहता हूँ कि कुछ खबर मिले क्योंकि मैं अपने मा के संग इनका देख भाल कर रहा हूँ तो मुझे खबर मिला है कि गंड़ा चरा में कुछ violence हुआ पुली स्टेशन में कुछ हाता पाई हुआ मैंने अपने unit से बात किया है मैंने राजिश्ट रुप्रा से भी बात किया है मैंने वहां के जो दूसरी लीडर से उन से भी बात किया है और मैंने काया कि आज ही press conference करो और कोई भी बहुत लोग मैं जानता हूँ जो तीप्रा मौथा में नहीं थे जो last month में दूसरे पार्टी से तीप्रा मौथा आये है और तीप्रा मौथा का नाम लेकर वो violence create करना चाहते मेरे personal जो मेरा image है उसको भी खराब करने का कोशिश कर रहा है इसके पीछे बहुत political parties है मैं जानता हूँ क्योंकि उनको लगता है कि अगर बुबागरा को खतम किया तभी तीप्रासा का थांचा को खतम होगा तो अगर बुबागरा को ये target कर लो बुबागरा के नाम खतम कर दो तो तीप्रासा का जो एकता आज जो बना है वो खतम होगा और ये लोग ये लोग खुद नहीं करेंगे एक दूसरा तीप्रासा कोई लेकर ही भुभागरा का नाम को खराब करने का कोशिश करेगा मैं जानता हूँ ये पुराना पॉलिटिक्स रहा है तुरुप्रा में कि आप लोहे को लोहे से ही काटते हो तो एक दूसरा को लेकर ही भुभागरा का नाम खराब करो तो बाद में थंचर जो टूटेगा वो भुभागरा का नहीं टूटेगा वो दूसरा दूफा का टूटेगा तो ये उनका प्लाइनिंग है लेकिन मैं अभी अपनी लीडर्स को बोल रहा हूँ कि जो भी जिसने भी ये गंड़ तूइसा में वाइलिंस किया उनको प्लाइनि टीप्रा मौथा में एक position नहीं मिलना चाहिए पद नहीं मिलना चाहिए in fact उनको suspension किया जाना चाहिए तीप्रा मौथा का नाम लेकर कोई मेरे कंदे में रख कर अगर कोई violence करेगा तो मैं उसको tolerate नहीं करता हूँ मुझे नाम चाहिए मैंने अपना भी inquiry किया है और अगले एक हफ़ते के अंदर उनको suspend किया जाएगा मुझे नाम चाहिए और मैं अपने रैमा वैली और गंगा नगर यूनिट के तीपरा मौथा के leaders को बोड़ रहा हूँ कि मुझे नाम दीजे मैं अगले चाट दिन के अंदर उनके खिलाफ action लूँगा CPM के लोग BJP के लोग IPFT के लोग आज मुझे अटाक कर रहे और कह रहे कि मैं मुझे अटाक करके क्या मिल रहा है उनको मैं तो मैंने पूरे election में मैंने देखा कि एक news में आया कि IPFT ने कहा है कि जब महाच का नाम गिरेगा तब ही IPFT उठेगा मैंने आज तक IPFT को अटाक नहीं किया अगर IPFT को सोचना है तो IPFT क्यों हारा election IPFT ने अपना election इसके लिए हारा क्योंकि जिस मुद्दे में वो पावर में आये तीप्रालैन उसी को उन्होंने छोड़ दीया पावर में रहने के लिए आज हम पावर में council में हैं तभी भी मैं greater तीप्रालैन के बारे बोड रहा हूँ आज पावर से आने के बाद कितने बार उनकी लीडर ने तीपरडान के बारे बात किया है वो भुबाग्रा के लिए नहीं हारे वो तब हारे जब वो चुप हो गए वो तब चुप हो गए जब S.E.A. हुआ वो तब चुप हो गए जब N.R.C. हुआ वो तब चुप हो गए जब हमारे खिलाफ एक पूरा planning किया गया था हम लोग को ख़तम करने के लिए और वो चुप रहे क्योंकि उनको power में रहना था वो चुप इसके लिए रहे क्योंकि उन्होंने तीन साल में सिर्फ अपने BGP के ही लोगों को attack किया ना कि किसी और को तो ये उनका एक पूरा planning है और इसी के लिए वो लोग आज power से बाहर है उनको लगता है कि उनका दुश्मन बुबागरा है उनका दुश्मन बुबागरा नहीं उनका दुश्मन है वो जो पैसे के लिए अपने लोगों को पीछे रखकर अपना खुद का संसार बढ़ा रहे है corruption है आपका problem आपका problem है कि आपने जिस बात से आप power में आए उसी को आपने छोड़ दिया हाँ development बहुत बड़ा issue है development ही बहुत बड़ा issue है लेकिन हमको आदमी ने power में सिर्फ development के लिए नहीं लाया हमको greater तीप्रा लैंड या आपके लिए तीप्रा लैंड के लिए भी लाया था जो हताय कोतर में जो हमने बारा दिन आप लोग ने बारा दिन दस दिन गाड़ी में आपने रास्ता रोका उस समय आपने development के बारे बात किया था आपने education के के खिलाफ कुछ नहीं का मैंने पूरे election में positive campaign किया लेकिन आज सब लोग मिलकर मेरा नाम खराब करना चाहते हैं क्योंकि उनको लगता कि अगर बुबागरा का नाम खतम हुआ तो हम लोग उठेंगे नहीं अगर मैं गिरूंगा तो फाइदा किसी और का है फाइदा किसी और क आपको तो सामने पुतला बनाकर रखा गया है सोचो आज भी मैं आप सबको अपील करता हूं जैसे INPT ने अपना स्वार्थ नहीं देखा बिजर अंखल इतना सीने लीडर अपना स्वार्थ नहीं देखा उन्होंने दोफा के बारे सोचा उन्होंने अपने पार्टी को कहा कि अब तिप्रम मौता के संग हमको एक हो जाना चाहिए I welcome that step that is called थांचा उसको देखे आज हमारे ब्रू लोगों को अभी भी ठीक से रहने का ज़़ा नहीं मिला है उसमें हमको थांचा होके एक संग काम करना है लेकिन नहीं आपको politics करना है आज NRC का case अभी भी सुप्रीम court में है मैंने case file किया है उसमें हमको थांचा होना है इसी के लिए मैंने आज तक पताल करन्या के खिलाफ कुछ नहीं बोला क्योंकि उसमें भी सुप्रीम कार्ट में NRC के खिलाफ यह case file किया है आज CAA में मेरा case है Supreme Court में उसमें आपको solidarity देना चाहिए उसमें आपको आकर साम के बाद जो काम कर रहे हैं वो अलग है दिस नौट एक्सेप्टिबर फाइनल पॉइंट चैरिटी बिगिंस एठों काम हमेशा घर से शुरू होता है मैं दूसरे पार्टी को कुछ ज़्यादा नहीं बोलेंगा मेरे तीप्रा मौथा में भी मैं दो तीन लीडर को ख्लेली उनको मैं देख रहा हूँ उनका काम कैसा चल रहा है और थ्रू फेस्बुक लाइफ मैं आप सब को जो बिजनिस में हैं जो दुकानदारी करते हैं मैं आप सब को बोल रहा हूँ एक रुपया एक रुपया भी आप चंदा में कोई भी लीडर को मत दो तीप्रा मौथा के न नहीं हैं दूसरे पार्टी में थे लास्ट मोंड में आये हैं और तीप्रा मौथा का नाम लेकर अपना पैसा कमाने का चक्कर में हैं आने वाले एक हफते के अंदर मैं तीप्रा मौथा का सेंट्रल कमिटी यूथ कमिटी बुरुई बदॉल और हम लोगा स्टूडन्स का फ तिप्रा मौथा का लीडर्स होगा जो लोग गाउं गाउं जाकर किसी को धरा रहे हैं जो आज से तिन मेहने पहले तक दूसरे पार्टी में थे अभी क्योंकि तिप्रा मौथा पाउर माया है तो उसमें घुज कर आप अपना दादगिरी कर रहे हैं आप लोगों को पोस्ट ने मिनने हाला है तो आपका धन्दा भी मैं बंद करूंगा क्योंकि में करप्शन को देखता नहीं हूं। मैं करप्शन को टॉलरीट नहीं करता हूं और कोई भी एक रुपयआ भी मत दो कोई भी leader जो आकर टीप्रा मौथा के नाम में जंदा करेक करना जाता है यह मेरा clear point है देखो तीप्रा मौथा is a movement हमारा movement है for greater तीप्रा लाइन जिस दिन greater तीप्रा लाइन मिल गया उस दिन मेरा एक काम खतम होता है यहां में बहुत लोग बोल रहे है कि महराज आप next chief minister बनिये मुझे next chief minister नहीं बनना है मुझे next MP भी नहीं बनना है मुझे next कुछ नहीं चाहिए मुझे next तीप्रा लाइन चाहिए और वो greater तीप्रा लाइन में सब लोग खुश रहेंगे बिंगॉलीज भी खुश रहेंगे मनिपूरीज भी खुश रहेंगे हमारे तीप्रासास खुश रहेंगे हिंदूस खुश क्रिश्टिन्स खुछ रहेंगे, बुधिस्स खुछ रहेंगे, सब खुछ रहेंगे, मुस्लिम्स खुछ रहेंगे, क्योंकि हम धर्म जाती में भेदभाव नहीं करते हैं, और हमारा एक मूवमेंट है, और ये मूवमेंट आगे रहेगा, अगर मुझे ही, अगर मुझे एक पत देकर मैं आज अगर अपने ही आइडियोलजी में कॉंप्रमाइज कर दो, जैसे जो दूसरे पार्टी जो पाउर में आने के बाद मंतरी बनने के बाद अपने आइडियोलजी में उन्होंने कॉंप्रमाइज किया है, अगर मैंने कॉंप्रमाइज कर दिया, क्योंकि मुझ मुझे MP बनना है, मुझे मंतरी बनना है, अरे भाई, ये इससे क्या मिलेगा, ये post पर्मिनेंट नहीं होता, मुझे आपके दिल में पर्मिनेंटली बसना है, और उसके लिए मेरा personal post का कुछ मतलब नहीं रहता है, इसके लिए मैंने council में आने के बाद भी अपना CM का post मैंने न कहा है कि अपने party में one man one post होगा, one man one post, मतलब जो सरकार में है वो party में नहीं होगा, जो party में है वो सरकार में नहीं होगा, अगर यही चीज़ दूसरा party भी करता, तो आज शायद प्रेजडेंट और जनरल सेकेर्टरी को छोड़के और दो मंतरी रहता cabinet में, लेकिन नहीं, उ वो party में नहीं होगा, और जो party में है वो government में नहीं होगा, हमारे MDC's जो भी है, they are most welcome, they are invited to give their opinions, वो लोग अपने opinions देंगे, EM's अपने opinions देंगे, लेकिन party का structure, government के structure से, administration के structure से, एकदम अलग होगा, इसके लिए, मैं आप सब को बोल रहा हूँ, कि, we are going to make अतिप्रा मौथा आप देखे, हम आने वाले दिन में क्या काम करते है, आज हमारे पास council में administrative पाए है, लेकिन council में आज भी हमारे पास पैसा नहीं है, आज भी 85% जो पैसा आता है, वो तंखा में चला जाता है, और जो 5000 लोगों को हम तंखा देते हैं, या 6000 लोगों को हम लोग जो salary देते हैं वो salary देने के बाद, जो 9,00,000 आदमी और है, जो 9,00,000 व्यक्ती और हैं तृप्रा में, जो हमारे ADC में है, 9,00,000 पचास जार और, उनको देने के लिए कुछ नहीं रहता है, मैं इसको बदलना चाहता हूँ, पैसा आपके पास आना चाहिए, politics कम होना चाहिए, और ये जो village council पंचायत election है, उसमें election, symbol के इनलाम में नहीं लड़ना चाहिए, जो गाउँ decide करेगा, जो पंचायत decide करेगा, जो village decide करेगा, वो हमारे party को मानना पड़ेगा, क्योंकि गाउँ हम से जादा जानता है, क्योंकि गाउँ के लोग हम से जादा जानते हैं, और ये जो लोग आक पुलिटिकल सिंभली हटा दिया, और हमने गाउँ को decide करने के लिए एक मौका दिया, कि जो गाउँ decide करेगा, वो ही हमारे लिए ठीक है, तो असल में उन्नती होगा, असल में democracy होगा, ये मेरा last points है, if there is any question, आप पूछ सकते मुझ से, any questions? तक यू, Sushmita Devnath, तक यू Samarjit Chakma, ILP is a demand that we have asked for, and that is our solution, हमने ILP डिमांड किया है अगर Government of India के पास ज़्यादा अच्छा एडिया है तो हम से बोले लेकिन यह हमारा कॉर डिमांड है बर्खा जोई राइट चोग क्या वट हेल्प दियू वांट समिरान मैं भी विश्वास करता हूँ बहुत लोग मेरा नाम खराब करने के लिए एक प्लैनिंग कर रहे हैं लेकिन ज़्यादा दिन वो कुछ नहीं कर सकेंगे क्योंकि मैं जानता हूँ कि जो प्लैनिंग कर रहे हैं उसके पीछे भी कोई और है राजमाता is not well, she is stable, she has got covid pneumonia, she has got fever और हम उनका देख बाल कर रहे हैं गेंजी तकिया फर्स EDC council session will be I think sometime this month अगर करोना हूँ हो गया है then I don't know but I will look into it पंकजडास, सच बात मैं बोलूँ, मुझे statues के उपर कोई दिलज़श्पी नहीं है महाराजा बीर बिकरम के नाम में statues नहीं करके, अगर हम लोग महाराजा बीर बिकरम के नाम में scholarship खोल दे तो जादा अच्छा होगा, जो पैसा हम लोग मूर्ती में खर्चा करते हैं, उससे जादा अच्छा है कि हमारे students के education के लिए खर्चा करते हैं, वो मुझे जादा अच्छा लगता है, जादा ठीक रहेगा थैंक यू, मोहमद दिलावर हुसेन, कोई questions है, आप मुझसे पूछ सकते हैं, अविक पॉल, नो, I have not thought about any such thing as of now खुमुलूंग में जो हो रहा है, मैंने मुझे पूरा मालूम पड़ गया है, सुरेश दे बर्मा, एक हफ़ते के अंदर आप देखिए, मैं पूरा बदलता हूँ, बहुर, what help do you want from Hyderabad? सुरेश दे बर्मा, खुमुलूंग में जो हो रहा है, मैंने कह दिया है, कि हम कोई भी association को accept नहीं करते हैं, कोई contractors association हो, कुछ association हो, वो तीप्रा मौथा का representative नहीं है जो मैं बोल रहा हूँ, वो आप सुनिये, गाओं में आकर दस लोग दस बात बोलेंगे, लेकिन इसी के लिए मैं facebook live में आता हूँ, क्योंकि जो मैं बोलता हूँ, वो ही truth होता है, वो ही reality होता है, क्योंकि party का chairman मैं हूँ, और मैं बोल रहा हूँ, कि मेरे party के नाम से किसी को अब एक रुपया चंदा करने के लिए भी आप चांस नहीं दीजे, खापंग बोरोग, we are going to start youth tipra, we are also going to start the student swing, burui bodol, in one week's time, then we can improve the tipra motha and the grassroot, but सबसे important बात है, आप लोग tipra motha को अगर जादा political बनाओगे, तो हम लोग का लोगो का कभी उन्नती नहीं होगा, जब तक ये tipra motha एक movement रहेगा और एक political party कम movement ज़्यादा रहेगा, for greater tipra land, तब तक हम लोग successful रहेंगे, जिस दिन हम दूसरे party के से बन जाएंगे, उस दिन हम भी खतम हो जाएंगे, ये मैं point आप सबको clearly openly बोल रहा हूँ, जर्ज देबर्मा, where are you from? हरी केश देबर्मा, मैं village council election में candidate अपने तरफ से नहीं दूँगा, जो गाउं मानेगा, उसी को हम देँगे, John Molsoy inner line permit is not implemented in Thripura, it cannot be implemented in ADC unless it is not implemented in Thripura, we do not have a single MLA in the assembly, this has to be raised in the assembly of Thripura, not in the ADC council, साजल देबर्मा, ADC में PWD को साल का 4 करोड 50 लाग दिया जाता है, और state के पास over 200 से 300 करोड रुपय होता है, तो हमको जो काम दिया जाता है, सिर्फ 1% काम दिया जाता है, और उसमें भी ये साल अभी तक रुपया नहीं आया है, मैंने देखा, यहां में 2-3 questions हैं, जो सब लोग पूछ रहें, कौन को क्या post मिलेगा, कौन को क्या pad मिलेगा, कौन कहां जीतेंगे, मैं आपको एक पास पूछना जाता हूँ, मैंने खुद MP का post नहीं लिया, मैंने खुद Congress का post छोड़ा NRC के लिए, NRC के लिए मैंने sacrifice किया Congress का, प्रेज़न का post, और CA के उपर, आज, काउंसिल जीतने के बाद मैंने खुद अपना एक post नहीं लिया, क्योंकि मैं जानता हूँ, कि post आने से party का का काम नहीं होगा, और मेरा जो demand है, greater tea plan, वो हलका पर जाएगा, क्योंकि मैं government में भी हूँ, और मैं party भी चला रहा हूँ, इसके लिए one man one post किया, मैंने खुद अपने बारे एक post नहीं मांगा, और आप लोग यहां में दो-तीन लोग हैं, जो पूछ रहे हैं कि मुझे ये post मिलेगा, मुझे sub-zonal post मिलेगा, आप लोगों को आदमी ने vote दिया है, post के लिए नहीं दिया, आप लोगों को हमारे तीप्रा साने vote दिया, greater तीप्रा लैंड को fulfill करने के लिए, उसको मत भूलो, अगर आपको लगता है कि आपको post मिलने से आपका जिंदेगी बन गया, नहीं बना है, इसी के लिए जो दुसरा पाटी आज है, वो खतम हो चुका है, उनको लगा MLA बनके, मंत्री बनके सब हो जाएगा, कुछ नहीं होता है, आपका real sacrifice है, आपके देश के लिए, आपके लोगों के लिए, इसके लिए मैं बोल रहा हूँ, अपना post के पीछे मत भागो, greater Tepra land का movement के पीछे रहो, जीत सेना, why don't you ask the same question, is all the other parties only for general area, not for ADC, can you ignore 70% of Tepra ADC है, जीत सेना, 70% Tepra ADC के अंदर है, हम 70% Tepra के लिए लड़ते हैं, जो जमीन है, चुमोई हाटा का, यह police act has been, we are going to pass the bill, उसके बाद state government को, पैसा देना पड़ेगा, क्योंकि हमको, police चाहिए, to guard our own ADC, चैंड़ा पीके, अभी to make ADC into tourism place, अभी the most important point है, greater Tepra land, and how to fight corona, मैं पार्टी के लिए बात करता हूँ, मैं गवर्मेंट के लिए बात नहीं करता हूँ, पद्मा चाक्मा आइनो, यह हुआ है, वाइलन्स नहीं होना चाहिए, कोई specific question हो, तो आप प्लीज पूछे मुझसे, आने वाले एक हफ्ते के अंदर, मैं पूरा Tepra मौथा का Central Committee, Youth Front, Student Front, बुरुई बदल को रियोगनाईज कर रहा हूँ, करोना में सब लोग मर रहे हैं, नौकरी नहीं है, और आप विदान सभा के बारे सोच रहे हैं, विदान सभा के बारे, हमारा एक political movement है, अगर हमें तीप्रे लाइन विदान सभा के पहले मिल जाता है, ग्रेटर तीप्रे लाइन, तो हम नहीं लड़ेंगे, हमारा मतलब ही नहीं, हमको अलग मिल गया, जो हम चाते थे, और अगर नहीं मिला, तो ज़रूर लड़ेंगे, कुपलाई बोरॉक, ADC Direct Fund, अगें, दिल्ली से बात करना पड़ेगा, और इसी के लिए तो हम Greater Tipper Land मांग रहे हैं, क्योंकि कब तक हम Direct Fund, More Power, More Power बोलेंगे, इसके लिए हम बोलेंगे, हम लोगो Direct Power दीजे, दौमदी जमत्या, अगर हम एक दूसरे से लड़ते रहे, तो Greater Tipper Land कभी नहीं मिलेगा, Tipper Land भी कभी नहीं मिलेगा, अगर हम लोग के बीच में थांचा रहा, और हमने एक दूसरे को कम अटैक किया, और हमने इशू को ज़्यादा सामने रखा, तभी कुछ मिलेगा, इसी के लिए मैं बोल रहा हूँ, कि बहुत लोग चाहते हैं कि अब क्योंकि हम Council में हैं, तो हम TPLAN के बारे बात नहीं करें, Greater TPLAN के बारे बात नहीं करें, Illegal Migrants के बारे बात नहीं करें, हम तो हमेशा बात करेंगे, जो illegal है इस देश में उसको नहीं रहना चाहिए, और Greater TPLAN हमारा core issue है, उसको हम पकड़ के रखेंगे, अगर विदान सभा में सीपे में वोट नहीं दिया तो नहीं देने दो हम आज भी जीरो हैं परसो भी जीरो थे कल भी जीरो रहेंगे लेकिन हम अपने आइडियोलजी से कॉम्प्रिमाइज नहीं करेंगे वोट के लिए नाइशा यू गोणाई थे जीरो नौने से कॉमें सिव एड विड़ो नहीं देज जेक जमट्या च्ट्ट इन आजेड़ चार्टे लिए इंगे प्रीष्ट ट्रिटरर अनौन झार्याग हरन तृपुरा अनौन तृपुरा इन तृष्ट त्रिब्रास दि आ से 문ैने टिप्रालान थ्रिबारीनर किंटंख कि व्यासओ किपेंग किट आ थं लूंवेयन इस्हून मानज दे बर्मा, we will have close to 60 Central Committee members गगान, महान, असलोंग, till now, no money has come for job creation in TTA DC from the state government सुरज दे बर्मा, ठीक बोला आपने, पंचय चेर्मिन is not important, ग्रेटर तीप्राय लान is important महाराजा का पोस्ट is not important, CM बनना important नहीं है, MP बनना important नहीं है ideology is more important जिशनु कर तुप्रा में full lockdown शायद नहीं होगा लेकिन अगरतला में कल से curfew होगा और मैं सब को अनुरूत करता हूँ कि please follow the government guidelines किरन शर्मा मैं जब अपने लोगों के बारे बात करता हूँ तो किसी के खिलाफ बात नहीं करता हूँ मेरे राज्य के आइडिया में सब हैं, बिंगॉलीज हैं, हिंदूज हैं, क्रिस्चिन हैं, मुसल्मान हैं, मनीपूरीज हैं जो हिंदूस्तान से आए हैं, हिंदूस्तानी वर्कर्स हैं, चाबागान के वर्कर्स हैं, सब हैं, हम किसी के उपर अतियाचार नहीं करते हैं, हम सेकिलर हैं और किसी धर्म, किसी जाती के खिलाफ नहीं है, तो एनी लास्ट केश्चिन, क्योंकि इसके बाद मैं, कचांग तुरुपरा कौन से गाउं में हैं, से हैं आप? आपार मानी, वे रए तुटन स्वीण, करंट चाक्मा, चाकमा समय शियाच डवर्केर क्रण cक्रोह हैं, क्योंकि तेद अधा इसकी करण। till now this government has not got one rupee also for development activities we are hoping that आने वाले दिन में वो लो भेजेंगे एक काई पेंग पहले तीप्रा लेंड तो अचीव करो पहले ground floor तो बनाओ उसके बार second floor बनाओ आप बोल रहें कि greater तीप्रा लेंड के बाद क्या करेंगे पहले जमीन तो लो अपना वापस अपना अधिकार तो पहले लो last question Haran what is your name of the village आपका गाउंकाद नाम तो बताए हरन विष्णू तीप्रासा और तीप्रासा having violence because हम आज तक अभी भी politics जादा करते है और दौफा के बारे बात नहीं करते है इसी के लिए मैंने का है कि गाउं में नहीं देना चाहिए and Shihanu Maug, nobody will be given a position जिसका record खराब है पहले से Kamal Maug, फाइदी, फाइकाहाम most welcome, आईए Thank you Mary I have already spoken about the COVID issue it is a very serious issue and we all have to wait, vaccine अभी तक पूरा पहुँचा नहीं है हम लोग देखते हैं कि कितना जल्दी हो सकता है Good suggestion अपमानी जमत्या, I will look into it Thank you Ayesha, thank you Raj Maata, I will convey all your wishes to Raj Maata Raj Maata को मैं सबका आपका शुप कामना convey कर देता हूँ Thank you Thank you Thank you